प्रव स्वागता ब्रेकिंग नूज हमीरपूर दरदार अतियार से 60 वर्षी मैला की फिर हुई निर्माम हत्या पिछले मैने भी हुई थी 63 वर्षी मैला की निर्माम हत्या जिसका पुलिस ने कर दिया था खुला सा अब एक साथ वर्षी मैला की हत्ता से ग्राम में फैली संसरी बामला जिन पर हमीरपुर के विम्वार थाना छेतर के अंदरगत आने वाले एक मोहले का है जहां पर एक साथ वर्षी मैला का रात में सोते समय धारदार हतियार से निर्मम कतल कर दिया गया जिसकी बनक सुबा जब उसकी बतीजी घर में गई तो लगी आनन फारन में उसके मोहले वासियों और पुलिस को सुचना दी मोगे पर पोस्टी पुलिस ने सो को कब्जे में लेकर पूच्टाश कर दिया और आपको बता दे कि सो पोस्ट माटम के लिए बेजने के बाद पुलिस जाच में जुट गई है मोगे पर ग्राम में छेत्र अधिकारी सौम्या पांडे मोगडा के साथ भारी पुलिस फोर्स तैना आथ है सामतीना में हम भैस को चारा लेने गाए थी तभी बुवा लेटी थी इतनी टाइम बुवा उनर जाया करती थी कि अपने बख्रीयों को उसार करने लंग थी उनकि सानिए बनाना उनको जत्तर ज़ादना जो गी है मेरा नाम बाबुलाल परजपती है, कल रात में हम लोग अपने गार में सो रहे थे, हमारी बुबाजी के किसी अग्याद बेक्ती ने आकर किसी धारदार हत्यार से उनकी हत्या कर दी, सोबह मेरी पत्नी पर आई, तब उनको मरी पड़ी हुई दिखाई पड़ी, तब उर्स पने सूच ना दी, तब हम लोग पुलिस को सूच ना दिया, तो कोई रंजस वगएर थे, ना हमारे कोई ऐसी रंजस नहीं थे, किसी से लिवात है, ना किसी से नहीं है, हमारी बुबाजी करी तीस साल से हम अपने घर पर रखके रहे, हमारे गाम में आज रात में एक अग्यात लोगों द्वारा एक लगबख साथ हो अर्स की महिला की निर्मा महत्या की गई है, जिसकी जिसमें अभी पुलिस इन्वेस्टिगेशन जाच में लगी हुई है, और ग्राम में लोग भी इसकी उसमें लगें कि ये जानकारी इसकी दिल्कुल गहराई तक जाच होके, इसकी इसका परदाफास होना चाहिए, चुकि उसका न तो कोई जमीन जाजायत का बिवाद था, न कोई इस तरह का परिवारिक बिवाद था, और ये ऐसा एक अचमभा सा हो गया कि एक साथ वर्ष की महिला की निर्मम हत्या करना, और हमारे थाने के जिससे हमें इस्पेक्टर हैं और कस्बा इंचार्ज हैं, बहुत ही अनभवी हैं इस मामले में, हमें विश्वास है कि इस घटना को वो खोल देंगे, खाना बिवार में आज सुछना मिली कि कस्बे में ही रहने वाली एक साथ वर्ष यह महिला, जो की मैं घर पे अकेले रहती थी, उनकी हत्या कर दी गई है, इस संबन्द में तहरीर प्राप्त का ठाने पर मुकर्मा पनिविव कर लिया गया है, मौके पर फिल्ड यूनिट डॉग स्कॉर्ट मौजूद है, कुछ लोगों को शंका के आधार पर पुस्ता चेतू ठाने के लिए लाया गया है, अन्य फॉरंसिक एविदेंस कलेक्ट करते हुए, इसमें घटना के अनावरन के लिए टीमों को लगाया गया है, सब्सक्राइब करें, इंडिया टाप नूज चैनल और बेल आइकन दवाना ना बूलें, इंडिया टाप नूज अपने चेत्र की खबरे सबसे पहले पाएं,